आज हमने सिफ 10 मिनेट में कुर्मुरा का एकदम क्रीश्पी और चैटपटा नास्ता बनाया है यह बहुत ही जल्दी बन जाता है ज्यादा मेहनत भी नहीं है और इसे हम महिना भर के लिए एर टाइट कंटेनर में स्टोर भी कर सकते हैं तो रेसिपी की सुरुआत करते हैं और बनाते हैं कुर्मुरा का क्रीश्पी चैटपटा नास्ता पहले हम कुर्मुरा को बून लेते हैं 200 ग्राम कुर्मुरा को हमने चान के साफ करके लिया है इसे एक टॉप में डाल देंगे लोटो मिडियम फ्लेम पे लगातार चला के कुर्मुरा को बून लेते हैं कुर्मुरा क्रीश्पी हो जाए तब तक इसे बूनेंगे मिडियूम फ्लेम पे लगातार चला कि 4-5 मिनिट हमने इसे भून लिया है देख लेंगे कुर्मूरा क्रिस्पी हुआ है कि नहीं अब देख सकते हैं कुर्मूरा का एक दम इस तरह से चूरा हो रहा है तो यह भून गया है गैस बंद कर देंगे कुर्मूरा को एक बाउल में निकाल लेते हैं कुर्मूरा को हमने एक बाउल में निकाल लिया है इसी टॉप में हम इसका बगार करेंगे 3-4 टेबल स्पून तेल गरम करेंगे तेल गरम हो गया है 25-30 करी पत्ता डाल देंगे करी पत्ता को धीवी आज पर क्रीस्पी हो जाए तब तक इसे फ्राइ कर ले कुर्मूरा डाल देंगे दीमी आज पर लगातार चला के इसे मिक्स कर लेते हैं दीमी आज पर दो मिनिट के लिए लगातार चला के इसे बुनेंगे नमक और हल्दी एकदम अच्छे से मिक्स हो गया है गैस आफ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे 100 ग्राम हमने मकाई का चुडा लिया है इसे कॉन फ्लेक्स भी कहते हैं चुडा के लिए पहले हम मसाला मिक्स कर लेते हैं एक टेवल स्पून पिसी हुई चीनी दो तीस्पून कस्मिरी लाल मिज्ज पाउडर आधि तीस्पून हल्दी पाउडर देल टीस्पून नमक एक टीस्पून आमचुर पाउडर मिक्स कर लेंगे मसाला मिक्स हो गया है तेल गरम हो गया है तो इसमें मकाई कप उहाँ डाल के फ्राई कर लेते है थोड़ा-थोड़ा डाल के फ्राई करेंगे इस तरह से सारा तेल निकाल लेना है हमने जो मसाला मिक्स किया है बाउल में इसे के अंदर हम डाल देंगे इसी तरह से चिवड़ा को फ्राई कर लेते हैं इसे के अंदर डालते जाना है मकाई का चिवड़ा फ्राई हो गया है आदा कप मुंफली ली है, इसे भी फ्राइ कर लेते हैं तेज आज पर फ्राइ कर लेंगे तो उपर से लाल हो जाएगी और अंदर से कच्छी रह जाएगी मुंफली को लाइट ब्राउन फ्राइ करेंगे हो गई है ये, मकाई का चिवडा के उपर डाल देंगे 25 से 30 बदाम का एक का दो पीस किया है एक बदाम की हमने दो स्लाइस कर ली है, ये अंदर डाल के फ्राइ कर लेते हैं काजू बदाम आपको डालना है तो डाल सकते हैं, ने तो इसे स्कीप कर सकते हैं और आपको जितना डालना है आप उतना डाल सकते हैं इस तरह से एकदम light brown color आ जाए तब तक इसे fry करना है इसे बावल में डाल देंगे आधा कप काजू लिया है एक काजू का हमने दो slice कर लिया है इसे भी fry कर लेंगे दीमी आज पे ही हमें fry करना है light brown हो गया है इसे भी बावल में डाल देंगे एक चौथाई कप मगचतरी seeds लिया है इसे भी fry कर लेते हैं यह optional है आपको नहीं डालना है तो skip कर सकते हैं मगचतरी seeds को ज्यादा fry नहीं करना है नहीं तोर यह फूटने लगेगा और पूरा बाहर निकल जाएगा ऊड़के थोड़ा सा ही इसे fry करके निकाल लेना है इसे भी बावल में डाल देंगे यह गरभ में इसके उपर ही हम सौफ डाल देंगे सौफ हमें मसाले में ही मिक्स कर लएना है पहले हमने मसाला देंगे मैं डालना भूल गए थी इसके लिए मैं उपर से डाला है नीचे मसाला है तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे इस तरह से उचाड़ के भी हम mix कर सकते हैं चीवडा को हमने एकदम अच्छे से mix कर लिया है मसाला पूरा चीवडा के ओपर coat हो गया है अभी सब mix कर लेंगे कुर्मुरा को मैं चनी से चान लोंगी ताकि कुर्मूरा में जो एक्स्टा नमक होगा वो सारा निकल जाए कुर्मूरा को हमने अच्छे से छान लिया है अब ये चिवडा जो है इसमें मिक्स कर लेते हैं अच्छे से मिक्स कर लेंगे कुर्मूरा का एकदम क्रीस्पी और चटपटा नास्ता रेडी है इसे आप airtight container में भरके 20 से 25 दिन स्टोर कर सकते है इस नास्ते को हवा नहीं लगनी चाहिए अगर हवा लगेगी तो ये खराब हो जाएगा इसे airtight container में भरके रखना है रेसिपी आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें शेयर करें और मेरी चनल को सब्सक्राइब करें कमेंट बॉक्स में लिखके मुझे जरूर बताए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी तो मिलते हैं अगले और एक नए वीडियो के साथ में